हेलो बच्चों, हम आपके लिए आज कक्षा सात के गणित का पेपर लेके आए हैं। इनके उत्तर आपको बताएंगे और हल करके बताएंगे। तो उससे पहले आपको क्या करना होगा, हमारे चैनल पर मतलब आप जो वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन लिखा लिखा होगा, सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको दबाना है और वीडियो को लाइक करना है। और सब्सक्राइब के बटन के साइड में जो लाल बटन दिख रहा है उसके साइड में एक घंटी बनी होगी, उसे छीना है और वो छीने के बाद आपको ऑप्शन आएगा सबसे ऊपर ऑल लिखा आएगा, उसे दबा लेना है, ताकि हम जैसे ही आज ही हम वैसे तो सभी जो कक्षा छः, सात और आठ के सभी सब्जेक्ट के वीडियो के उत्तर सहित आपको प्रोवाइड करा देंगे, मतलब कि दे देंगे। ठीक है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। चलिए चलते हैं प्रश्न की ओर, उत्तर की ओर। ठीक है, तो प्रश्न और उत्तर क्या है देखिए। तो हम पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न है उसमें देखिए क्या बोला है कि चिन्मय का रोल नंबर रोल नंबर जो है तीन सौ उनसत्तर है, इस नंबर का प्रसारित रूप होगा। तो देखिए आपको तोड़ना था मात्र कि क्या होगा, तो साठ प्लस नौ कितना हो जाता, उनसत्तर होता, तीन सौ उनसत्तर तो होता नहीं, तो ये गलत हो जाता पहला वाला। दूसरा देखिए तीन सौ प्लस तीस प्लस नौ, तो ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि प्रसारित मतलब कि जितना अधिक तोड़ सको, ये से तो इसका योग और इसका योग सही ही है, पर प्रसारित का मतलब होता है सबसे ज़्यादा फैलाना। तो देखिए तीन सौ को भी फैला लिए और साठ को भी फैला लिए और नौ को भी अलग कर लिए, तो यह होता है प्रसारित रूप। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तीसरा होगा सी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो चार और छः का सार्वगुणज क्या होगा, तो चार और छः का गुणा करना था आपको, छः चौको चौबीस होता है। ठीक है, यही करना था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है, तीसरे नंबर का प्रश्न है कि zero point three five into और ज़ीरो पॉइंट फोर टू का जोड़ होगा। तो आपको जैसे कि ये लिखना है zero point three five into फिर point zero five four two और इसको जोड़ना था, ऐड करना था। ठीक है, तो यही करना था। तो देखिए कितना हो जाएगा, पाँच और दो सात हो जाएगा और उसके बाद चल के चार और तीन सात हो जाएगा और दशमलव का दशमलव रहने दीजिए और जीरो को जीरो लिख लीजिए, बस इसी तरह आपको जोड़ना था। तो इसका राइट आंसर पहला होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है निम्न में से किसका मान अचर है। ठीक है, किसका मान अचर है, तो आपको अचर राशि बताना था। अचर राशि वे होती है जिनमें ए बी सी डी मतलब जो अल्फ़ाबेट होते हैं उनके अक्षर ना हो, वह अचर राशि होती है। एक दो तीन चार पाँच ये सभी क्या है, अचर राशि। गिनती हमेशा अचर आती है, परंतु जैसे A B C D X Y Z ये सब क्या होती है, चर राशि होती है, चर। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा आपका, डी नंबर का राइट आंसर होगा। इसमें कोई भी प्रकार की अचर राशि नहीं शामिल है, बाकी सभी में एक्स एन शामिल है। ठीक है, आपसे पांचवा प्रश्न पूछा है कि किस प्रकार का त्रिभुज है, किस प्रकार का यह त्रिभुज है। तो देखिए इसमें सभी रेखा, अगर आपसे बोलता है समबाहु त्रिभुज, पहला देखिए पहले चित्र हम बताते हैं, तो समबाहु त्रिभुज में क्या होता है, तीनों रेखा जो बराबर रहती है, मतलब कि इनकी जो लंबाई रहेगी तीन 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 कुछ भी रहेगी, मतलब कि सब जो तीनों जैसे हमने तीन तीन ले लिए, ऐसे कुछ भी मानेंगे तो वह सेम ही रहेगी, जैसे चार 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 ऐसे रहेगी, तो ये समबाहु होगा, इसकी सभी भुजाएं बराबर होगी। विषमबाहु में क्या होता है, विषमबाहु में सब त्रिभुज की भुजा अलग अलग रहती है, मतलब कि जैसे अपने को दिया हुआ है दो पाँच चार, मतलब सभी भुजा की लंबाई अलग अलग रहती है, तो विषमबाहु रहता है। और समद्विबाहु क्या होता है, समद्विबाहु में जैसे ये बना है त्रिभुज, तो इसमें क्या होगा, इसकी दो रहेगी, इसकी दो रहेगी, तो हाँ अलग रहेगी, मतलब दो भुजा समद्वि, द्वि लगा है तो मतलब दो भुजा बराबर रहेगी, ठीक है। और समकोण त्रिभुज क्या होता है, जो नब्बे अंश का बनता है वह समकोण त्रिभुज होता है, ठीक है। इस तरह का जो नब्बे अंश का बनता है वह समकोण त्रिभुज होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि घन, ये एक प्रकार का घन है, अभी हमने कक्षा सिक्स में इसको बताए हैं कि ये क्या है। तो कक्षा सिक्स में इसका पूछा गया था कि घन में को की परत कितनी होती है, तो छः परत होती है। पर किनारे पूछ ले तो किनारे उसमें कितने होते हैं, जैसे कि एक किनारा ये है, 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 एक किनारा, ऐसे करते करते इसके टोटल बारह किनारे होते हैं। कितने किनारे होते हैं, बारह किनारे होते हैं। दो किनारे इसके दिखते नहीं हैं हमेशा जब ऐसे बनाएंगे चित्र तो, ठीक है। कितने किनारे होते हैं, बारह किनारे होते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है, दिए गए चित्र में कितना भाग छायांकित है। तो देखिए भाग कितना छायांकित है, तो कितने टोटल डब्बे कितने हैं, टोटल डब्बे को हम हमेशा नीचे लिखते हैं, ठीक है। टोटल डब्बे और कितना भरा हुआ है, दो डब्बे भरे हुए हैं, तो इसका बस भाग दे देना है, तो एक बटे तीन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है, नेक्स्ट प्रश्न है पाँच प्लस कोष्टक में माइनस थ्री ये दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको हल करना है, इसका मान निकालना है। तो इसका मान क्या होगा, अब जैसे पाँच जब माइनस बाहर निकलेगा तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है, तो इसी तरह होगा। तो देखिए पाँच माइनस तीन कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट प्रश्न है नीचे दिए गए प्रश्नों के हल लिखिए, मतलब नौवें प्रश्न का है। एक फैक्ट्री पहले दिन तेईस हज़ार चार सौ उनसत्तर बल्ब बनाती है और दूसरे दिन चालीस हज़ार दो सौ चालीस बल्ब बनाती है, वह तीसरे दिन बीस हज़ार एक सौ छिहत्तर बल्ब बनाती है। तीनों दिनों में कुल कितने बल्ब बने? तो आपको सभी को जोड़ना था, तो जैसे कि हमने ये जोड़े हुए हैं, ठीक है, तो आपको इसी प्रकार जोड़ लेना है, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि अभाज्य गुणनखंड द्वारा 18 और 24 का महत्तम समवर्तक निकालिए। तो अभाज्य गुणनखंड पहले आपको इस प्रकार 18 का गुणनखंड करना होगा। तो जैसे दो से आपको आता है कि नहीं, नहीं आता है तो हम बता देते हैं। देखिए आपको सबसे पहले अठारह लिखना है, फिर उसमें आपको दो का भाग देना है। तो दो का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, नौ बार जाएगा। फिर नौ में आपका दो का भाग नहीं जाएगा तो दो से बड़ी संख्या लेंगे। दो से बड़ी संख्या कितनी होगी, तीन। तीन से भाग देखेंगे, तीन से चले जाएगा, तीन तरह का नौ, तीन एकम तीन। तो ऐसे भाग देना है और आपको फिर उसके बाद जितनी भी इधर जो साइड में ये संख्या आती है, ये संख्या जिससे भाग दिए, इनका इंटू करना है, जैसे कि हमने ये यहाँ लिखे हैं। और दोनों संख्याओं में देखना है कि कौन कौन सी संख्या सम है। तो इसमें जैसे ऊपर वाली में दो कावन था, नीचे वाली में भी दो था, और इधर भी एक तीन था, इधर भी एक तीन था, मतलब नीचे ऊपर टोटल जितनी संख्या एक दोनों में से अलग अलग निकल रही है बराबर बराबर, तो उनका इंटू कर देना। तो जैसे इसमें से दो निकला है, ठीक है, और इसमें से तीन निकला है, ठीक, और जैसे ही दो निकला है तीन निकला है तो इनका इंटू कर देंगे तो छः हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर कितना होगा, छः होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए माइनस दो एवं छः का योग ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए हम माइनस दो और छः का योग ज्ञात करते हैं। तो माइनस दो और छः को जब, तो क्या हो जाएगा, माइनस दो प्लस छः। तो देखिए माइनस दो है मतलब दो माइनस करना होगा छः में से, तो कितना हो जाएगा, चार, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, आकृति A B C D C A B D C को देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो छः रेखा खंडों के नाम लिखिए। तो देखिए आपको छः रेखा खंडों के नाम लिखना था, तो देख लीजिए आपको इसमें जो ए बी एक रेखाखंड हो गया, ठीक है, फिर ये क्या हो गया बी डी दूसरा रेखाखंड हो गया, ये जो दिया हुआ बी डी दूसरा रेखाखंड हो गया, फिर ए डी ये जो दिया हुआ तीसरा रेखाखंड हो गया, ठीक है, फिर ए सी ये चौथा रेखाखंड हो गया ए सी, फिर उसके बाद बी सी ये पूरा सलंग एकदम बी सी हो गया, और उसके बाद फिर ये डी सी इतना हो जाएगा, ठीक है, इसको लिखना था। देखिए नेक्स्ट प्रश्न उसी में पूछा गया है कि किन त्रिभुजों में त्रिभुज बी उभयनिष्ठ है, ठीक है, त्रिभुज बी कोण बी जो कोण बी है ये अलग कोण किन त्रिभुजों में उभयनिष्ठ कोण, ये कोण जो बना हुआ है, तो त्रिभुज ए बी डी ये वाला एक त्रिभुज हो गया, तथा एक त्रिभुज और है, देखिए त्रिभुज ए बी सी ये वाले त्रिभुज में, दोनों त्रिभुज में हो गया ना, ऐसे ही करना था, ठीक है। अब पूछा है किसी घड़ी के घंटे वाली सुई यदि बारह से चलना प्रारंभ करे तो निम्नलिखित स्थितियों में कौन सा कोण बनाएगी यदि वह आधा घूर्णन करे तो। तो देखिए आपको पता है घड़ी जो होती है बारह से चलना प्रारंभ करेगी, मतलब ये बारह कांटा है और ये छः, जब आधा कोण बनेगा मतलब कि कितना होगा, ये देखिए अधिक कोण बनता है। अधिक कोण किसे कहते हैं, जो 180 अंश का होता है। 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं, अधिक कोण कहते हैं। तो ये 180 अंश का कोण बनता है। अगर इतना बनता, मात्र इतने पे बनता तो कितना बनता है, 19 अंश का कोण बनता है, जिसे समकोण कहते हैं। परंतु ये अधिक कोण है जो 180 अंश का बना है। और एक बटे चार कोण घूर्णन करती है, तो एक बटे चार देख लीजिए, एक बटे चार आ गया ना, तो ये हमारा ये चार ये पूरी घड़ी है उसका अगर आधा गुणे तो मतलब घड़ी का आधा ये है, और एक बटे चार घड़ी का आधा कितना हो जाएगा? देखिए डबल से हम अलग अलग बता देते हैं आपको। पहले आ वाला देख लेते हैं। तो आ वाला क्या बोल रहा है? आधा गुणन करती है। तो आधा गुणन मतलब 180 अंश घूमी, 180 अंश घूमी मतलब कि अधिक कोण हो गया, ठीक है। और अगर पूछ ले कि एक बटे चार मतलब कि एक बटे चार इतना होगा, तो एक बटे चार मतलब नाइनटीन अंश घूमी ही है। घड़ी पूरा जो घूमेगी, जब पूरा अगर घूमती है तो 360 अंश का एंगल बनता है, कोण बनता है। और एक बटे चार घूमी तो नाइनटीन अंश का बना है, तो इसे समकोण कहते हैं, ठीक है, समकोण कहते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, एक कमरे की लंबाई चार मीटर तथा चौड़ाई तीन मीटर पचास सेंटीमीटर है। कमरे के फर्श को ढकने के लिए कितने वर्ग मीटर गलीचे की आवश्यकता होगी? तो आपको इसके अंदर कुछ नहीं करना है, वर्ग का क्षेत्रफल यानी कि वो आयत का क्षेत्रफल लगाना था। तो आयत का क्षेत्रफल कितना होता है? आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणित चौड़ाई, ओके, लंबाई गुणित चौड़ाई लिखना था आपको, और इसमें इंटू कर देना, चार इंटू थ्री पॉइंट फाइव का इंटू करेंगे तो कितना आएगा, चौदह वर्ग मीटर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, यदि 50 ग्राम शक्कर को में एक गिलास शरबत बनता है तो एक किलोग्राम शक्कर में कितने गिलास शरबत बनेगा? तो देखिए यदि 50 ग्राम शक्कर में एक गिलास शरबत बनता है तो एक किलोग्राम शक्कर में कितना बनेगा, ठीक है। तो यही आपको बस एक हज़ार से पाँच से भाग दे देना था और इसका राइट आंसर आ जाएगा कि 200 गिलास इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। यदि 50 ग्राम शक्कर में एक गिलास शरबत बनता है तो यहाँ देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। ये देखिए क्या है कि 50 ग्राम है, हमने यहाँ पाँच ही ग्राम लिखे हैं तो यहाँ 50 ग्राम लिखेंगे, ठीक है। तो इसको 1000 लिखेंगे तो 1000 में हम 50 से भाग देंगे, ठीक है, 50 से भाग देंगे तो हमें गिलास निकल जाएगा। तो इस 50 से भाग देंगे तो ये देखिए कितना निकला है, 20 गिलास आएगा। इसका राइट आंसर कितना आएगा, 20 गिलास। इसे 20 करना है, 200 नहीं, ठीक है, गलत हो जाएगा, 220 करना है, 20 इसका राइट आंसर होगा। तो देखिए क्या है, किसी शाला के कक्षा सात के विद्यार्थियों द्वारा पसंद किए जाने वाले फलों को सारणी में प्रदर्शित किया गया है। तो इसको क्या करना है, इस आंकड़ों को दंड आरेख के द्वारा निरूपित करना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको चित्र बनाना है नॉर्मल सा, और आपको चित्र बना देना है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपके प्रश्न यहीं समाप्त होते हैं। तो वीडियो अगर बच्चों आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और हम जो बोले हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और आल वाली बटन जरूर दबाए घंटी के साइड में अगर छीते हो तो। जय हिंद बच्चों।